Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ एक बहुत ही बढ़िया टेक्निक जिससे आप बना सकते हैं परफेक्ट हेयर्स। और देखते हैं कि आप आप अपनी ड्राइंग में कैसे परफेक्ट हेयर्स बना सकते हैं। तो ये आप हम आपके सामने रखे हैं तीन टूल्स, एक है Mechanical pencil, एक है ये आइडेंटिंग टूल और दो पेंसिल जो है एच बी और सिक्स बी। अब ये आपके सामने मैं दिखाऊंगा आपको कि आइडेंटिंग टूल को या आप किसी भी टूल को यूज़ कर सकते हैं इसमें आइडेंटिंग करने के लिए। जब आप इसके ऊपर इस तर, जिस शेप में हेयर हैं उसी डायरेक्शन में अपनी अपने आइडेंटिंग टूल को चलाएंगे तो उसमें धीरे धीरे उसके अंदर स्पॉट्स पड़ जाएंगे। तो उस स्पॉट्स के ऊपर जब आप पेंसिल चलाएंगे तो वो स्पॉट्स हाईलाइटेड दिखेंगे। इसके बाद आप अपनी इमेज को ढंग से एकदम उसको आप ऑब्ज़र्व करो और वो देखो कि आपके किस डायरेक्शन में हेयर है। जिस डायरेक्शन में हेयर है उसी डायरेक्शन में आप अपनी पेंसिल को चलाएंगे। स्टार्टिंग में हम जो डार्क स्पॉट्स हैं उनको लाइट वाली पेंसिल से धीरे धीरे हेयर की डायरेक्शन में होते हुए उसको हाईलाइट करेंगे। सबसे पहले जो डार्क स्पॉट्स हैं उन पे ही लाइट पेंसिल चला के लाइटली उनको कवर करना है, तो जिससे आपको एक डिफरेंस पता चल जाएगा, वो एक डिफरेंस क्रिएट करेगा। और उसके बाद हम वाइट स्पॉट्स पे भी लाइटली लाइट पेंसिल को चलाएंगे, हम उसके अंदर हेयर की डायरेक्शन की तरह ही चलाएंगे। आप एक हेयर हेयर की डायरेक्शन में मैं आपको इसलिए बार बार कह रहा हूँ क्योंकि उसी से ही आपकी आपकी जो हेयर्स हैं वो परफेक्ट दिखेंगे। आपको एक एक लाइन बनानी है, एक एक बाल की तरह, जैसे कि हमारे हेयर्स होते हैं तो उन हेयर के अंदर एक एक सिंगल सिंगल हेयर होता है, तो हमें स्लाइटली मूव करना है, कोई भी इसमें जल्दबाजी नहीं करनी, इसको स्लाइटली हमने करना है। फिर उसके बाद जब हम उसको ब्लेंड करेंगे तो वो एक डार्कर शेड भी देगा, वो भी आपको दिखाऊंगा आगे वीडियो में। अब आपको एक और चीज़ समझानी है कि अगर हमने आइडेंटिंग कर दी तो हमें फिर भी हेयर की उसमें चलाने की ज़रूरत है कि नहीं। हम फिर भी हेयर की डायरेक्शन में चलाएंगे क्योंकि जब हम आइडेंटिंग कर देते हैं उसके बाद भी कुछ वो एकदम परफेक्ट नहीं रहता, क्योंकि हमेशा आइडेंटि आइडेंटिंग करते वक्त ज़रूरी नहीं है कि वो एक स्पॉट प्रॉपर बन जाए, तो हमें उसके बावजूद भी उसके अंदर हेयर की डायरेक्शन में ही हमें पेंसिल को चलाना है और बहुत स्लाइटली चलाना है। अगर हम ज़्यादा तेज़ ज़्यादा जल्दी करने की कोशिश करेंगे तो वो एक मोटी लेयर बना देगी, जिससे कि वो हेयर जो हैं वो थिक लगेंगे और उनके अंदर डिफ्रेंसिएशन और आइडेंटिंग बिल्कुल भी नहीं हो सकेगी।
अब मैं एट बी पेंसिल का यूज़ करके जो हमने लाइटर शेड्स बनाए थे, अब हम उसे और डार्कर करेंगे। आपको कुछ नहीं करना, बस आपको फ़ोटो को ऑब्ज़र्व करते रहना है, क्योंकि जब तक आप फ़ोटो को ऑब्ज़र्व ढंग से नहीं करोगे तब तक आपको उसके अंदर का डिफरेंस पता नहीं चलेगा। आपको स्लाइटली मूव करना है, कोई जल्दबाजी नहीं कर सकते, क्योंकि एक एक हेयर बनाने की ज़रूरत होती है। तो अब हम इसमें फ़ोटो को ऑब्ज़र्व करते हुए बहुत ज़्यादा डार्क या लाइट करेंगे। तो आप देखिए कि कैसे होगा। ये रहा टाइम लैप्स। अब मैं Mechanical pencil और या आप कह सकते हैं लेड पेंसिल उसका यूज़ करूँगा। ये मैंने एक मोटे आ, मोटे लेड की पेंसिल ली है, जिससे कि एक थिकर लेयर बन सकती है। तो इससे हम डार्क या लाइट दोनों उसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। ये ये Mechanical pencil बहुत ही अच्छी है camlin की। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। हमने, मैंने इसमें इसमें जो लेयर्स होती हैं वो ऐड करना शुरू कर दी। जैसे कि आप देख रहे हैं, मैं स्लोली स्लोली मूव कर रहा हूँ, एक एक बाल को बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो जिससे कि एक बहुत ही बढ़िया इफ़ेक्ट दिखेगा। तो आपके हेयर या जो आपकी ड्राइंग है वो बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक लगेगी। अब मैं इसमें आपको राइट साइड वाले हेयर्स को दिखाऊंगा। ये रहा टाइम लैप्स, थ्री टू वन। अगर आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला या इस ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब करिए चैनल को।